दोस्तो आज बात करूँगा रोमेंस के किंग केज आने वाले देश फ्रांस के बारे में जहांके वादियों में रोमेंस दोरता है यहांके सोसाइटी और कल्चर इतना डिप्रेंट है कि सुनकर सर फिटने लगेंगे फ्रांस यहांके अस्कुलों में कॉंडॉम बढ़ता है फ्रांस के लोग साधी से अच्छा कुवारा रामा पसंद करते हैं यहांके कुवारी लर्कियों के होने वाले बच्चे के असली बाप कौन है इनका इन बच्चों को कुछ आता-पता नहीं चलता है एक ऐसा देश जहां मरे वे इंसान से साधियां रचाई जाती हैं जी यहां चौप के मत बस इस वीडियो में बने रहिए सब पता चलेगा तो चलिए without wasting more time वीडियो को अस्टार्ट करते हैं दोस्तों फ्रांस के लोगों में बहुत कम उम्र में ही रोमेंस की भूतसवार हो जाती हैं यहांकि लर्कियां 16 के उम्र आते आते अपनी virginity खो देती हैं जिसके वज़ा से कुमारी लर्कियों में pregnancy की तादात काफी बढ़ गई है अर्षने वाली बात यह है कि इनके होने वाले बच्चे को अपने मम्मी के बारे में तो मालूम होता है लेकिन इनके असली बाप को नहीं बच्चों को इसका कोई आता पता नहीं चलता है वेल गाइज फ्रांस के अस्कुलों में दस्मी कलास के बच्चों को अन्य सब्जेक्ट के तरह सेक्स की एक अलग कलास लगवाई जाती हैं और इस कलास में बच्चों को बहता धंग से सेक्स के बारे में एडुकेट किया जाता है लोलेज के लिए आपको बता दू फ्रांस के तकरीबा 90% अस्कुलों में पॉंडॉम के लिए वेंडिंग मसीने लगवाई गई है इस मसीन को लगवाने के वज़ा यह है कि यहां के स्टुडेंट अपने पार्टनर को सेफली सेक्स कर सके जिससे कुमारी लर्कियों में होने वाले प्रेग्नेंसी की तदात कम हो सके बताईए इसे देश के अस्कुलों में ही गवर्मेंट इसे इसे सुविदा अउगलत कराएंगे तो लाजमी बारी बात है बच्चे तो ठरकपन का सिकार होगा ही जैसा कि आपको बताया था फ्रांस में मरे वे इनसान यानि मुर्दों से साधी रचाई जाती है आपको ये भी बताया यहां के कुछ लोग अधिक उम्रों तक्वारा रहने में रूची रखते हैं और अपने एक से अधिक पार्टनर के साथ लिबीन में रहते हुए खूब मोज मस्ती करते हुए जिन्दगी गुजाते हैं दोस्तों आपको मालूम होगा किसी काम को लिमिट में करने से नुक्सान नहीं के परावर होता है वही लिमिट क्रोस करने की कोशिस करता है तुसे भगवान भी माफ नहीं करता यही आला है फ्रांस के युवक और युवती का ये लोग मोज मस्ती में इतना खो जाते हैं कि अपनी लिमिट भूल जाते हैं और केरियर बनाने के जग़ पैर में डूबे रहते हैं और समय गुजर जाने के पाद डिप्रेसन का सिकार हो जाते हैं और उनकी मौत हो जाती हैं मौत होने वाले इंसान की प्रोपटी सरकार के अरे हाथ लग जाती थी लेकिन जब यहां की कपन ने सरकार का विरोध किया तो सरकार ने ये नियम बनाया मरे हुए इंसान का जो भी पातनर हो वो साधी कर उनका सभी प्रोपटी अपने नाम कर सकता है प्रोपटी नाम होने के बाद ये यूग्टी यहां भी नहीं रुखते और दूसरे आज़िक के साथ जिन्दगी में सेटल हो जाते हैं दोस्तो अब आपको मालूम हो गया होगा आखिर्कियों फ्रांस को रोमेंस आफ्सकीन कहा जाता है इन्वेस्टन कंट्री के कल्चर से अंदादा लगाया जा सकता है अपनी देश यानि भारत का संस्कृती कितना संस्कार से भरापरा है और अपनी देश की संस्कृती पर गर्व होना चाहिए दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक मेरे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब कर ले साथ ही लगे हाथ बेल आइकन को प्रेस कर दे दोस्तो फ्रांस यूरोप का तीसरा सबसे बढ़ा देश है जिसकी सीमा अस्पेंड, इटली, सुटिजर लेंड, लकजमबर, बेल्जियम और इनके अलावा अंडोरा और मोनाको जैसे देश की सिमाओं को ठच करती है फ्रांस की कुल आबादी 6 करोर 55 लाक है और यहां के 82% लोग साथ में राते हैं तो वही केवल 18% लोग गवं में राते हैं फ्रेंच लेंगवेज फ्रांस की नेशनल लेंगवेज है गाइज फ्रांस की केपिटल यानी पेरिस में वर्ल्ड फाइमस एफिल टॉवर इस्थीत है जिसे देखने के लिए परते एक साल फ्रांस के अबादी से भी जैदा लोग इन एफिल टॉवर को देखने के लिए आते हैं जिसकी वज़र से फ्रांस अपने जीडीपी का 10% गरोध तो इन टूरिस्टों से कर लेता है दोस्तो मुठी भरका तो फ्रांस देश है लेकिन एक समय था पिर्थिवी के 26 देशों को कबजा कर रखा था और ये 26 कंट्री फ्रांस से अजाद होने के लिए ही अपना इंडिपेंडेंस दे मनाते हैं दोस्तो एक बात सुनकर आपको थोरी से हेरानी हो सकती है यहां के एक राजा लुईस 11 थे जो केवल 20 मिनट के लिए ही आके राजा बन पाए थे जिहां आपने सही सुना हुआ येकी राजा बने के 20 मिनट बादी इनके पीठ में जोर की पेन हुआ जिसका सहन कर नहीं पाया और तुरंत उनकी मौत हो गई दुनिया का सबसे ज़्यादा दिनों तक जीने वाला इंसान जेन लुईस केलेमेंट था जो कि फ्रांस का नागरिकता 122 साल और 164 दिनों के बाद अपनी अंतीम सांसे ली इनका धन्म हुआ था 21 फरवरी सन 1875 इस भी को और ये 4 अगास 1907 तालम को इस दुनिया से विदाई ले ली फ्रांस में कोई भी प्यार में डूगे इनकसान रेलवे एस्टेशन पर किस नहीं कर सकता यहां के वार्मिंट मानते हैं कि किस करते समय कपल अपनी अलग दुनिया में रहते हैं और ट्रेन आ जाय तो उसे खत्रा हो सकता है काईज फ्रांस में होमो सेक्स वग को आपस में रहने का मानियता दे रखे हैं करने का मतलब यह सामलेंगी कि यानि लर्का लर्का से और लर्कियां लर्कियां से साधियां रचा सकते हैं अमेरिका के नियोर्क सर में स्थित बहुती फैमस अस्टेश्ची अप लिबर्टी उसे अमेरिका नहीं बनवाया बलकि फ्रांस के दोवारा गिप के तोर पर अमेरिका को दिया गया था फ्रांस में पुलिस अष्टेशन और पुलिस और उनकी गार्यों और मुझरिमों का भिना इजाज़त की तस्वीरे लेना अपरा आध माना जाता है और तस्वीरे लेते पकरे जाने पर जेल की प्रावधान है दोस्तो आपने देखा होगा इंडिया के होटेल और रेस्टोरेंट में बचे हुए खाने को वेस्ट में फैंक देते हैं लेकिन फ्रांस में इसा करना जूर्म माना जाता हैं क्योंकि यहां के गवर्मेंट मानते हैं कई गरीब और और साहे लोग होते हैं जो एक वक्त का खाना खाने के लिए तरस खाते हैं और भूके सो जाते हैं इसलिए यहां के गवर्मेंट का क्याना है, होटेल और रेस्टोरेंट में बचे हुए वेस्ट खाना, आप गरीब और और साहल लोगे में बांट दो, वैसे ये नियम अपने इंडिया में भी लाग होना चाहिए, दोस्तो अब आपको बताना चाहिए, फ्रांस की वो कौन- में टेंपरली बनाया गया था, लेकिन इस टावर को दुनिया भर के लोग इतना पसंद करने लगे कि ये बहुत फाइमस हो गया, जिसके कारने से हमेशा के लिए ऐसे ही रहने दिया, हर साल जो भी टूरिज्म फ्रांस आते हैं, वो ये फिल टावर को देखने के लिए ही आ आते हैं, यहां खास तोर पर दो प्यार करने वाले कपल, इनके नीचे वैट कर प्यार भरी बाते करते हैं, मांट सेंट मिसल, दोस्तों फ्रांस के उप्तर पस्चिम में, मांट सेंट मिसल दूइप की अकार में बनाया गया है, और इसका निर्मान 708 हिस भी में हुआ था, यहां हमेशा पर यह टकों की भीर लगी होती है, तो दोस्तों यह था फ्रांस के नजारी, कैसा लगा आप हमें कोमेंट में बता सकते हैं, साथ ही साथ हमारे चेनल को सब्सक्राइब कर, डेल आइकन को दबा लीजिएगा,